आप अप्रेंड नमस्कार गुड मॉर्णिंग इस्पेशल गुरु जी जी में आपका स्वागत है फ्रेंड से दिया आप मेरे चैनल में नए नए है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड से आए हम लोग वाल्ट मैंस यह देखें आपसर नमबर ए पाउ मोनक पैसेश टू इंडिया सी ओ कैप्टेन माई कैप्टेन यहां डी है सांग आफ माइसेल्फ फ्रेंड यह आपसर नमबर डी करेक्ट है आए इन का डीटेल देखते हैं सांग आफ माइसेल्फ इस पोएम बाई वाल्ट विटमैन दैट इस इंक्लूदेड इन हिज वार्क लिफ्स आफ ग्रास इट हैस बिन क्रेडिटेड अज रिप्रेजेंटिंग देलोर अफ वाल्ट विटमैन्स पोटिक विजन से सांग आफ माइसेल्फ कविता विटमैन से विटमैन द्वारा लिखी गई है नेक्स्ट कोशन इन दो ओपिनिंग इस टंजा आफ संग आफ माइसेल्फ विटमैन बेगिन सीज इस इस प्रिचुल अवेकनिग अड दे एज आफ फ्रेंट्स शंग आफ माइसेल्फ जब विटमैन लिखे तो उस समय इनकी एज कितनी थी फ्रेंट्स ए थर्टी सेवन बी 15, C 24, D 61 इसका राइट आप्शन ए है यह 37 एर्स के थे जब सांग आफ माइसेल्फ लिखे थे ओप्रिंग लाइन आए फ्रेंट्स हम लोग इनका डिटेल देखते हैं सांग आफ माइसेल्फ इस आ पोएम बाइवार्ट विटमैन दाइज इनक्लुड़ेट इन हीज वर्क लिफस आफ ग्रास दपोएम वाज पब्लिश्ट इन 1855 यह कविता जो है अठरासो पाजपन में पब्लिश्ट हुई थी दपोएम इज रिटेन इन विटमैन सिगनेचर फ्री वर्स्टाइश ताइल इनके पोएम जो है विटमैन की फ्री वर्स्ट इस्टाइल में है यह नेस्ट कोस्टन वाट विटमैन्स संग अप मैसल्फ वाज फर्स्ट इनक्लुड़ेट इन यह अप्शन नमबर ए लिफस आफ ग्रास बी नमबर बोग दे ड्रम टैप्स डि पोएम वार्ट विटमैन्स का राइट अप्शन है ए लीफ साफ ग्राश अप्सटन नमबर ए देखिं इनका डेटेल पड़ देखते हैं संग आफ वाल्ट विटम्हें इस वार्क लेप्स आफ ग्रास्ट शेइं का वर्क जो है इन इंक्लीट किया गया है इत हैज बीन क्रेडिटेड आज री प्रेजेंटिंट इन गडेड में इस पूर्टिक विजिन नेश्ट कोष्चन वाल्ट विटमैन ओ कैप्टन, माई कैप्टन इज एन एलेजी यान ये एलेजी किस पर लिखी गई है वाल्ट विटमैन की ओ कैप्टन, माई कैप्टन जान केनेडी b. अबराहम लिंकन c. बोशवेल d. his father प्रेंट से यह इनका जो है अब्राहम लिंकन आपसन नंबर भी करेक्ट है अब्राहम लिंकन जो अमेरिका के राश्वती थे उन पे यह एलेजी लिखी गई है अब्राहम लिंकन से अब्राहम लिंकन से असासिनेशन मृत्यू के बाद इन एटीन हंड़ेट फाइब मृत्यू के पस्चात अथरह सो पांच में लिखे The poem is classified as an elegy or morning poem And was written to honor Abraham Lincoln, the 16th President of the United States The poem was first published in the यह अमेरिका के राष्ट्पती अब्राहम लिंकन पे ये एलजी लिखे थे को नेस्ट वेस्ट वर्ट व्यरम नैंसर्द व्यर्ट वंचर्व इंचर्वर्ट वार्ड विटमिन प्रोंग प्रोंग यहां टोच्व आप यहां पाल्डी में से इमिली डिकेंशन फ्रेंट यह चार तीनों लोग नहीं है डिटेल देखते हैं वाल्ट विट मैं इंटर्ड इंटर्ड पोलिटिक्स आइज़ डिमोक्रेट ही बिकेम एडिटर तो अडिमोक्रेटिक निउस्पेपर ही बिलेवड एंड शोज्ड हॉव मैंट मैट अचीव ओडिमोकर्ड अडिमोकर्ड यह चार तॉ इमट प्रहीं का चार्ड विटिक्रड तो अटिमुक्रड प्रहीं खोंड इम्क्राड फोड पोलिग अटिरिक्स आइज़ एंट का शीडिक्स आइज़ प्रहॉ यह पैट्रियार्टिक है नेस्ट कोशन वीच आफ फालोइंग पोईर्स वाज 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 आफ दे ओपिनियन देट आर्ट लाइक ट्रीज एंड श्रफ्स हैड नेश्रियल ग्रोथ अपसन नमबर ए वर्स वर्स सेले फ्रास्ट यह विटमेन है डीटेल देखते हैं थ्रो आउट विटमेन स् पोईर्टरी प्लान लाइफ सिंबलाइज बोथ ग्रोथ एंड मल्टिप्लिच सिटी इन वेन लेलाक्स लाश्ट इन दूरियार्ड ब्लूम्ट विटमेन इन users flowers, bushes, wheat, trees, and other plants' life to signify the possibilities of regeneration and regrowth after death, press next question what whitman is a poet of 19th century 20th 17h13 wittman 19th century के पोएट थे वाल्ट विटमैन एज पोएट आफ नाइंटीन सेंचुरी ही वाज बॉर्ण अन में 31 एक्टीस माई 1819 में एंड वाज एन अमेरिकन पोएट एसेइस्ट एंड जेनरेलिस्ट यह अमेरिकन कभी एसेइस्ट और जेनरलिस्ट भी थे नेस्ट कोश्चन सांग आफ माई सेल्फ किसकी पोएब है सेले वर्षवर्थ विटमैन टेनीशन फ्रेंस यह राइट आप्शन इनका सी है विटमैन है सांग आफ माई सेल्फ विटमैन द्वारा लिखी गई है डीटेल देखते हैं गाड इन दिस कंटेंड इस सीथिंग प्रिंसिपल और हुमन सोसाइटी इस फ्लो आफ सेफ्स एवर प्रोजेक्टिंग अधर सेफ्स प्रीट आफ इस विटमैन अविटमैन अविटमैन इस व्यजाब साफ प्रोजेड और हुम्री इस स्वार इस देफ्स।वर्श इस प्रोजेड प्रोजेद और हुमें लिछ आफ आफ्सक्डिंग Myself and sing Myself is a line from Walt Whitman, option number A, Once Self I Sing, B, I Hear America, Singing, C, A Passage to India, D, Song of Myself's Friends is a right option, Song of Myself, I Celebrate Myself and Sing Myself is a line from Walt Whitman, Song of Myself, It was first published in 1855, in the edition of leaves of grass, leaves of grass, edition, I is written in free verse style in free verse style, नेस्ट कोस्टेन, वूज देथ वेन लेलैक्स लास्ट इन दर्डूर्याड व्लूंड कममेरेट लिंक्न जान ब्रॉंज इस्टोन वेल्स जैक्षन दपोर्स मदर, correct option A है, Lincolns, detail देखते हैं, इत वाज लांग पोएम इन दप, in the form of an L.A.G. by American poet Walt Whitman in 1865 during a period of profound national mourning in aftermath of the assassination of President Abraham Lincoln on April 16, 14, 14 April 1865 में लिखे थे नेक्स्ट क्वेशन वाट इस अमेजर सिम्बल इन विट मैं संग आफ माइसेल्फ संग आफ माइसेल्फ के सिम्बल क्या है दोशीन, अबर्ड, टॉम्स्टोन, दी ग्रास, दी ग्रास, ग्रास करेक्ट आफसन है आफसन नमबर दी देटेल देखते हैं, इस दे लांगेस्ट और मोस्त इंपर्टन पोयम इन दे लिवस इस पोयम कंपेर्स दिफ्रेंट अब्जेक्ट और लिविंग बेंग अफ नेचर नेक्स्ट क्वेशन विच अमेरिकन राइटर वाज ग्रेट इंफुलेंस अन वाल्ट विट्मेन किस से यह ज्यादा प्रभावित हुए थे थे थेरियों कूपर हो थार्न इमर्शन फ्रेंट राइट आप्शन डी है इमर्शन से इनका फूल नेम राइल वाल्ट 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 इमर्शन है नेक्स्त कुसिन दशिप इन से वित्माइन ओ यसंसे अ कतल現在 म्लाह्यके इमर्ट वाल्ट कूर्ट म Worlds झान कॉइंस परूम्हाःइज अवर्ट ठान मॉर्ट वीकलिंधरौंशन नम्हर्ट है इमल्यक्ह्रिष्झयॉ नेक्स्ट कोश्चन विटमेंस बेटर नौन पोयम वो कैप्टेन माई कैप्टेन इस एन इलेजी अन्दर डेथ हाफ दर प्रेशिडेन्ट आफ अमेरिका वो कैप्टेन माई कैप्टेन इनकी करता सबसे अच्छी है यह अमेरिका के राष्टपती के मृत्यू के बाद लिखे थे सोगी इट रिफर्स तो डेमोक्रेशी देशाओ अमेरिका डिसाइड तो ब्रीक आवे फ्रम नार्थ अमेरिका वट लिंकन फार दसेक आफ इंटर ग्रिटी द आफ देनेशन अपोस्ट दिस नेक्स्ट क्वेशन विटमैन्स पोयम क्रासिंग ब्रुक्लीन फेरी कितने लाइन में है नाइन सेक्षन एलेवन सेक्षन थार्टिन सेक्षन नान आपतिस यह जो है नाइन सेक्षन में है क्रासिंग ब्रुक्लीन फेरी विटमैन की कविता Wittmann's poem Crossing Brooklyn Ferry contains nine sections. This poem first appeared in the 1856 edition. It contains little in the way of a distributable formal structure. It features a great deal of random internal patterning created by a repetition of word and phrase. Next question. From which poem of Wittmann are the following lines taken? O Powerful Western Fallen Star O Shades of Night O Moody Tearful Night Option number A O Captain My Captain B When Relaxed Lost in Duryod Bloom C Crossing Brooklyn Ferry These lines appear in Walt Whitman 1819 to 1892 Pan nine2 Long poem in the farm of illages Lambi coven जो इलजी है वेन लेलाइक्स लास्ट इन द डुर्याट ब्लूम्ड इन 1865 इन इलजी एक इलजी है वेन रिटेन अन देथ आफ अबराहम लिंकन अबराहम लिंकन के मित्व के बाद लिखी गई है दा पोईट लवड एंड एड्माइड हीम फार हीज ऑनेश्टी करेज एंड अएंडड लास्ट अवेड मैं वेन लेदार ओद ब्लूम्र इन Γ्लोट डूम्रेट थरीज़ एंड डुरीऑ ठा यह एंड πα्या करेंड लास्ट इन द देशब ईाफों लंदेंट अगच्ण इन दॉट गोषीज कोंड़ की छाग दड्रम छamentsड इन दाफ ड्र लीवड रस् की डिस्टेंट लाइकनेस लेंड लिलाक्स लाइस्ट इंडुरियाड ब्लूम संग आफ माइसेल्फ लिफ्स आफ क्रास ये तीनों विट्मेंड की है डिस्टेंट लाइकनेस ये इनकी नहीं है कि डिटेल देखते हैं डिस्टेंट लाइकनेस नाइटीन हंडेड सेवेंटी में लिखी गई है सेवेंटी थ्री में इस नाट पोयम बाइवाट वैप कविता जो है विट्मेंड की नहीं है एल्स आर रेटिन बाइंड हिम इस बाई पाल बैले ये पाल बैले की कविता है नेस्ट कोस्टन वाल्ट विट्मेंड पोयम ओ कैप्टन माई कैप्टन इससाइड पोयम मोर्निंग देथ हाफ अग्रेट मैन हू आज ही ये किसके डेथ मित्वी पर लिखी गई है ए वासिंगटन इरविंग बी अब्राहम लिंकन सी राल्फ वाल्डो इमर्सन डी टॉमस अलवा एडिशन ये करेक्ट आप्शन है बी अब्राहम लिंकन के मित्वी पर ये दुख भरी कविता लिखी गई है अब डिटेल देखते हैं वो कैप्टन माई कैप्टन इस एन एलेजी आंदर डेथा फॉर्ड फेमस अमेरिकन प्रेशिडेंट अब्राहम लिंकन जैव प्रसिद्ध अमेरिका के राश्ट्पती थे उनके मित्व के बाद ये एलेजी लिखी गई हो कैप्टन माई कैप्टन next question who among these is called a home-span philosopher a. Arnold b. Robert Frost c. Rajarao d. Walt Whitman यह इन वार्ट वीट मेन की है डिटेल देखते हैं हसे इनको झोह है होँएसपन फिलासफर के नाम से जाना जारे बुलाये जाता है next question in the poem of captain oh captain my captain the captains is George Washington Abraham Lincoln J. F. Kennedy is right option b Abraham Lincoln abraham lincoln detail देखते हैं The poem Oh captain my captain is written by Walt Whitman who is considered as one of the best american poets the poem is an allogy on the death of the famous american president abraham lincoln प्रसिद्ध राश्पती अबराहम लिंकन पे कविता लिखी गई है ओकेप्टन माई केप्टन जो सेड सांग है इन विज फेमस पोयम डज वाल्ड विट मैंने का रिफेरेंस तू स्वेज कैनल एंड वायर लाइन एक्रास दे एट्लांटिक ओकेप्टन माई केप्टन पैसेश टू इंडिया अर्थ माई ले लाइकनेस प्रेयर्स आफ कोलंबस फ्रेंड से राइट आप्शन है इसका ओकेप्टन माई केप्टन डिटेल देखते हैं वाट विट मैं मेक आ रिफेरेंस तू स्वेज कैनल एंड वायर लाइन अक्रास दे आट्लांटिक इन इस फेमस पोयम ओकेप्टन माई केप्टन इस पोयम इस अनलेजी अन देथ आफ फेमस पेसिदेंट अब्राहम लिंकन नेस्ट कोस्टन देटेल देखते हैं, Lips of Grass is a poetry collection by the American poet Walt Whitman, 1819-1892, published in 1855. The poems are loosely connected and each represents Whitman's celebration of his philosophy of life and humanity. Next question, Walt Whitman is known as a poet of A, democracy, socialism, capitalism, sex. आपसर नमबर एक, करेक्ट है, डेमोक्रेसी की नाम से जाने जाते हैं. डीटेल देखते हैं, Walt Whitman, मैं 31 माई 1819 में पैदा हुए, 26 मार्च 1892 में, डेथ होई, वाज एन अमेरिकन पोईट, यह अमेरिकन कभी थे, एसेइस्ट और जैनलिस्ट और जैनलिस्ट भी थे, he was known as a poet of democracy, यह डेमोक्रेसी के पोईट के नाम से जाने जाते हैं, he is often called the father of free verse, इनको free verse के पिता के नाम से भी जाने जाता है, फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है, नेक्ट कल फिर हाजिर होंगे, नेक्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए, गुड मॉर्निंग, टेक के लिए,